Hello students, welcome to MK maths world. Students, आज हम नाइन्थ क्लास के बच्चों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो जो है वो लेके आए हैं। उनके लिए हम फ़र्स्ट टर्म, nd term और फाइनल एग्ज़ाम में जो उनको आ सकते हैं, ठीक है, सम्स वो लेके आए हैं। लास्ट ईयर के सैम्पल पेपर्स हैं हमारे पास, आज हम वो दिखाएंगे उनको और साथ में सोल्यूशन जो है वो बताएंगे कि किस तरह से आपने एग्ज़ाम को करना है। तो स्टूडेंट, हमें पूरी उम्मीद है कि अगर आप हमारे साथ स्टडी करोगे, ये सम्स जो हैं साथ साथ प्रैक्टिस करोगे तो आप एग्ज़ाम में ज़रूर टॉप करोगे। तो स्टूडेंट, क्योंकि नाइन्थ क्लास में आपको फुल सिलेबस आता है तो इसलिए हम सबसे पहले फ़र्स्ट टर्म के एग्ज़ाम में जो सम थे वो करेंगे, फिर nd term, फिर फाइनल आपको बताएंगे, ठीक है। तो आप सभी की अच्छे से तैयारी करना, साथ साथ प्रैक्टिस करना। नाउ स्टूडेंट देखते हैं कि फ़र्स्ट टर्म का एग्ज़ाम जो है इस बच्चे ने कैसे किया हुआ। नाउ फर्स्ट है एमसीक्यू। तो is zero a rational number? तो yes, zero is a rational number. Then every natural number is a whole number? Yes, हर एक नेचुरल नंबर जो है वो होल नंबर भी होता है। तो इसने नो लिखा हुआ है, ये क्रॉस हो जाएगा, येस वाला आंसर आना है इसका, ठीक है। नेक्स्ट फिल इन ब्लैंक्स। तो फर्स्ट है ए माइनस बी का होल स्क्वायर किसके इक्वल होता है? A square minus two A B plus B square. Yes. A plus B का होल क्यूब किसके इक्वल होता है? ये ब्लैंक फिल करनी है आपने, ठीक है। यहाँ पे A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square. Next degree of four minus y square. तो स्टूडेंट डिग्री मीन जो बड़ी पावर है यहाँ पे वो लिखनी है हमने, तो टू है यहाँ पे, टू आंसर आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है coefficient of x square in this is. अब कोफिशिएंट एक्स स्क्वायर का, तो एक्स स्क्वायर यहाँ पे है, तो कोफिशिएंट मीन्स उसके साथ जो न्यूमेरिक नंबर है वो, तो नंबर तो कोई भी नहीं है, कोई नहीं मीन्स वन है, ठीक है, तो वन आएगा इसका, yes. Next zero is a blank, कौन सा नंबर है? Rational. Sum of angle of triangle 180, very good. A plus B plus C का whole square, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. A square minus B square किसके इक्वल होता है? A plus B A minus B, ठीक है student. Next true false, every natural number is a prime number? No, हर एक नेचुरल नंबर प्राइम नंबर थोड़ा होता है, ये क्या है? False, yes. Every rational number is a whole number, कहता हर एक जो रैशनल नंबर होता है वो होल नंबर होता है, तो नो स्टूडेंट, ये क्या है? फॉल्स, ठीक है, क्योंकि नेगेटिव नंबर्स भी होते हैं ना रैशनल नंबर में तो, लेकिन होल नंबर में तो जीरो से स्टार्ट होके सभी पॉजिटिव ही आने हैं, ठीक है।
नेक्स्ट पार्ट बी है, पार्ट बी में फर्स्ट सम है सिंप्लीफाई, तो यहाँ पे a plus b a minus b का फॉर्मूला लग रहा है, ठीक है, a square minus b square, five का स्क्वायर माइनस रूट फाइव का, तो फाइव का स्क्वायर, फाइव को टू टाइम मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव। यहाँ पे बच्चे कई बार गलती कर जाते हैं, फाइव टू ज़ा टेन लिख जाते हैं, आपने ध्यान रखना है कि जो भी अंदर है ब्रैकेट के उसको टू टाइम मल्टीप्लाई करना है। ये रूट के साथ स्क्वायर कट गया, फाइव का फाइव, ट्वेंटी में से फाइव गए, ट्वेंटी फाइव में से फाइव माइनस किए तो ट्वेंटी आ गया आंसर। क्लियर। नेक्स्ट है स्टूडेंट फाइंड वन ट्वेंटी फाइव की power minus one by three, तो फाइव वन ट्वेंटी फाइव जो है वो फाइव की पावर थ्री होता है, ठीक है, और बाहर minus one over three, three के साथ थ्री कैंसिल हो गया, यहाँ पे ये रॉन्ग है, ठीक है। क्या आना था यहाँ पे, देखो फाइव की पावर माइनस वन, तो फाइव की पावर माइनस वन, अगर पावर को हमने पॉजिटिव बनाना है तो अंदर वाला जो है उसका क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल। तो फाइव के डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है, मीन्स वन है, तो रेसिप्रोकल क्या होगा, one by five answer. Clear. Next find zero of p x equal to this. Student जब भी लिखा हो फाइंड जीरोस, ठीक है, तो ज़ीरो फाइंड आउट करने के लिए ये नहीं कि यहाँ पे ज़ीरो फिल कर दो, जो भी आपको पी एक्स दिया हुआ है उसको आपने ज़ीरो के इक्वल करना है, ठीक है, और वहाँ पे सॉल्व इक्वेशन लगा देनी है। यहाँ पे एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव, इधर जाके ऐड हो जाएगा तो ज़ीरो में ऐड होके फाइव ही रहेगा। Clear. Next in which quadrant points lie, तो ये पॉइंट्स जो हैं कहाँ पे, कौन से क्वाड्रेंट पे लाई करते हैं, तो स्टूडेंट क्वाड्रेंट आपको पता है, ठीक है, जैसे ग्राफ पेपर है यहाँ पे, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ, है ना, ऐसे ही है। फर्स्ट में पॉजिटिव दोनों, ठीक है, सेकंड में फर्स्ट माइनस का और दूसरा प्लस का, थ्री जो थर्ड है उसमें दोनों नेगेटिव, और फोर्थ में पहले पॉजिटिव देन नेगेटिव, ठीक है। आपने ये साइन देखने होते हैं, नंबर नहीं साइन, ठीक है। आप दोनों के साथ देखो वन ओवर टू, कोई साइन नहीं, मीन्स प्लस का साइन है, तो प्लस प्लस किस में है, फर्स्ट में ना, तो ये आएगा फर्स्ट क्वाड्रेंट। नेक्स्ट है पहले माइनस देन प्लस, तो पहले माइनस कहाँ पे है, सेकंड में, तो सेकंड क्वाड्रेंट आएगा, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट है find the mode of this, तो यहाँ पे मोड हमने फाइंड आउट करना है, तो स्टूडेंट मोड क्या होता है, जो टर्म सबसे ज़्यादा टाइम आई हुई है, ठीक है, जो फ्रिक्वेंसी मोस्टली अकर हुई है यहाँ पे वो बतानी है। तो कौन सा नंबर है ऐसा, फोर्टीन नंबर है जो one two three four, four times होया आया हुआ है, ठीक है। बाकी जो हैं कोई टू टाइम्स हैं, कोई थ्री टाइम्स है, है ना, तो ये फोर्टीन आएगा इसका आंसर। नेक्स्ट है रैशनलाइज, तो वन ओवर रूट सेवन को रैशनलाइज करना है। रैशनलाइज मीन जो डिनोमिनेटर है उसको हमने रैशनल बनाना है, ठीक है, ये ई रैशनल है ना, तो यहाँ पे जो भी डिनोमिनेटर में है उसको उसी के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। वन के साथ किया तो वही आ गया, नीचे रूट के साथ ये स्क्वायर कट गया।
Root seven over seven आ गया आंसर। क्लियर? नेक्स्ट है सिंप्लीफाई, ए प्लस बी का होल स्क्वायर फार्मूला लग रहा है यहाँ पे, A square plus B square plus two A B. A square means root five का square, B square means root two का स्क्वायर, तो स्क्वायर के साथ स्क्वायर कट गए, यहाँ पे टू इंटू ए बी, तो ये आ गया five plus two plus two root ten, तो फाइव और टू ऐड हो जाएंगे, ऐड होके आपके पास आंसर आएगा yes seven plus root two root ten. Student next sum है राइट इन डेसिमल फॉर्म। तो यहाँ पे मिक्स फ्रैक्शन में आपको दिया हुआ है, ठीक है, कन्वर्ट करोगे एट फोर ज़ा थर्टी टू, थर्टी टू में वन ऐड किए थर्टी थ्री ओवर एट आ गया, ठीक है। नाउ इसको डिवाइड करोगे, डिवाइड करने के बाद आपके पास आंसर आएगा फोर पॉइंट वन टू फाइव, ठीक है। तो ये कौन सी काइंड है डेसिमल की, टर्मिनेटिंग डेसिमल। क्लियर, ये ठीक है इसका। नेक्स्ट है मल्टीप्लाई। Now student ये सम ध्यान से करना है, मल्टीप्लाई लिखा है तो बाई के प्लेस पे मल्टीप्लाई का साइन आ जाएगा, ठीक है। Now six to ज़ा ट्वेल्व और ये रूट वाले जो हैं वो रूट वाले के साथ, तो पेयर बन गया ना यहाँ पे, तो पेयर है रूट में तो वन फाइव बाहर आ जाएगा, तीनों को मल्टीप्लाई करके sixty answer. Next classify is a rational और इरेशनल, ये आपने बताना है कि ये रैशनल नंबर है कि इरेशनल नंबर है। Now student root five है यहाँ पे, ठीक है, स्क्वायर रूट वाला नंबर है तो वो क्या है, इरेशनल। नेक्स्ट सी पार्ट में रैशनलाइज है, तो स्टूडेंट रैशनलाइज हमने सीखा हुआ है, जो भी डिनोमिनेटर में है उसी के साथ मल्टीप्लाई और डिवाइड करना है, लेकिन साइन चेंज करके। नाउ सामने सामने मल्टीप्लाई वन से सेम आएगा और नीचे फॉर्मूला बन रहा है ना A plus B A minus B का, ठीक है। तो ये क्या होता है, A square minus B square, square के साथ स्क्वायर रूट कट गया, seven minus six one, root seven plus root six over one आ गया आंसर। Now student next जो है एक्सपेंड का सम है, यहाँ पे A plus B plus C का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। यहाँ पे ए के प्लेस पे टू एक्स, बी के प्लेस पे माइनस वाई और सी के प्लेस पे जेड फिल कर दोगे, सॉल्व करके आंसर। क्लियर। नेक्स्ट है find the value of k if x equal to two y equal to one. तो यहाँ एक्स वाई की वैल्यू दी हुई है, आपने यहाँ पे फिल करना है, ठीक है, और वहाँ से के की वैल्यू आ जाएगी। यहाँ फिल कर दिया, टू टू ज़ा फोर, थ्री वन ज़ा थ्री इक्वल टू के, तो फोर प्लस थ्री आ गया सेवन, तो के की वैल्यू आ गई सेवन। क्लियर।
नेक्स्ट है स्टूडेंट यहाँ पे ब्लड ग्रुप थर्टी स्टूडेंट का दिया हुआ है, ठीक है, रिकॉर्ड। तो रिप्रेजेंट करना है डाटा को हमने form of frequency distribution table. तो यहाँ पे ब्लड ग्रुप ए बी ओ और ए बी, ठीक है, यही है सभी। तो ये हमने काउंट करने हैं, पहले ए जो है कितने हैं यहाँ पे काउंट करोगे, ठीक है, फिर बी, फिर ओ, फिर ए बी, इस तरह से टेबल बना दोगे। क्लियर। नाउ यहाँ पे क्वेश्चन उसने पूछे हैं which is the most common. अब कॉमन और रेयर ब्लड ग्रुप, सबसे ज़्यादा जो है वो कॉमन हुआ, ये ओ हुआ कॉमन ब्लड ग्रुप, और रेयर जो सबसे कम है, कम क्या है ये ए बी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन के आंसर बी देने हैं। नाउ नेक्स्ट है स्टूडेंट सिंप्लीफाई। तो यहाँ पे देखो सेम कोई भी ब्रैकेट दोनों जो हैं सेम नहीं है कोई भी नंबर, ना फर्स्ट ना सेकंड। तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर सेकंड ब्रैकेट वाला फॉर्मूला लगेगा। थ्री को दूसरी ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई, देन रूट थ्री को दूसरी ब्रैकेट के साथ, ठीक है। अब थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री रूट टू। कभी भी रूट के बिना वाला जो नंबर है वो रूट के अंदर नहीं मल्टीप्लाई होगा, वो बाहर ही रहेगा, ठीक है। अगर किसी के साथ रूट है तो उसी ने अंदर जाके सेम रूट से मल्टीप्लाई होगा। जैसे यहाँ पे ये टू बाहर रहेगा और थ्री अंदर, वैसे ही ये दोनों अब जो मल्टीप्लाई होंगे रूट थ्री रूट टू जो हैं वो कितने हो गए, टू थ्री टू ज़ा सिक्स, ये आ गया हमारा आंसर। तो स्टूडेंट देखो अब यहाँ पे ऐड नहीं करने बैठ जाना, ठीक है ना, क्योंकि सेम कोई नहीं है, ये अकेला रूट के बिना वाला नंबर है और कोई ऐसा नंबर नहीं है। ना ये रूट टू वाला है, रूट टू वाला भी कोई नहीं है, रूट थ्री है नेक्स्ट, रूट थ्री वाला भी कोई नहीं है, रूट सिक्स है, रूट सिक्स भी अकेला है, तो इसलिए यहीं पे आंसर छोड़ देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है D part, six six marks के यहाँ पे हैं, तो फर्स्ट के टू पार्ट्स हैं। वैल्यू पॉलिनोमियल की यहाँ x इक्वल टू ज़ीरो पे, तो x के प्लेस पे ज़ीरो फिल कर दोगे यहाँ पे, ठीक है, तो कितना आंसर आएगा थ्री। नेक्स्ट फैक्टराइज, तो यहाँ पे स्टूडेंट ध्यान से आपने देखना है कि कौन सा फॉर्मूला जो है वो लगेगा। तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर का स्क्वायर और लास्ट का स्क्वायर बन रहा है ना, ठीक है, तो बीच में भी टू इंटू ए बी है ना, तो ये कौन सा फॉर्मूला है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट देखो लेंथ ब्रेड्थ हाइट जो है रूम की आपको दी हुई है और कॉस्ट फाइंड आउट करनी है वाइट वॉश की, फोर वॉल्स रूम की और सीलिंग की at the rate of this per metre square. Now यहाँ पे एरिया ऑफ फोर वॉल्स और जो उसने सीलिंग का कहा है ना, ठीक है, ये उसने कहा है ना find the cost of white wash walls of room, four walls हो गया, एंड सीलिंग। तो सीलिंग का L into B, four walls का two H into L plus B, तो फिल कर दोगे यहाँ पे, ये आ गया एरिया है, तो ये ध्यान रखना है कि पावर टू डालनी है, ठीक है, यूनिट के साथ। नाउ उसके बाद सीलिंग का अलग से निकाल के, ठीक है, दोनों को ऐड कर दोगे। ये स्टूडेंट आप इकट्ठे भी निकाल सकते थे दोनों का, ठीक है, इकट्ठा ऐसे ही लिख के area of four walls plus area of ceiling, ठीक है, देन ऐसे भी ठीक है, दोनों को ऐड कर दिया, ये आ गया, ठीक है, area of four walls and ceiling. Now cost find out करनी है तो जितना एरिया आया उसको 7.50 दी हुई थी ना पर मीटर की, तो उससे मल्टीप्लाई कर दोगे तो 555 आ जाएगा आंसर। क्लियर। नाउ नेक्स्ट है स्टूडेंट, यहाँ पे टेन मैचेस सीरी के स्कोर दिए हुए हैं, मीन मीडियन मोड आपने फाइंड आउट करना है। तो मीन का formula sum of data over number of data है, सम मीन्स सभी को ऐड कर दोगे जो नंबर्स दिए हुए हैं और जितने हैं उनसे डिवाइड कर दोगे। तो यहाँ पे आपके पास ट्वेंटी एट ओवर टेन आया, तो ये कटिंग भी करने की ज़रूरत नहीं है, सीधे ही टेन है नीचे ना, तो टू पॉइंट एट आ जाएगा आंसर। क्लियर। नाउ मीडियन के लिए असेंडिंग ऑर्डर लिखोगे, असेंडिंग ऑर्डर में देखो कितना इजी है, ये फर्स्ट नंबर ये लास्ट के साथ, ठीक है, सेकंड सेकंड लास्ट के साथ, third third last, fourth fourth last. Now ये सेंटर में दो नंबर बच गए हमारे पास, है ना, दो टर्म बच गई हैं, तो इन दोनों को क्या करोगे, अगर एक बचती तो वही आंसर होता। नाउ टू हैं तो दोनों को ऐड करो, ऐड करके टू से डिवाइड कर दो, ठीक है, डिवाइड करके थ्री आ गया हमारे पास आंसर, ठीक है, तो ये आ गया हमारा median. Clear. Next mode, mode जो है वो क्या होता है, जो फ्रिक्वेंसी सबसे ज़्यादा बार आई हुई है, ठीक है, मोस्टली अकर हुई है, तो कौन सी है, यहाँ से साफ पता चल रहा है असेंडिंग ऑर्डर से, ठीक है, क्या थ्री, थ्री होगा इसका mode. Clear. Now student fourth जो सम है राइट फोर सोल्यूशन, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सम्स हैं स्टूडेंट, मोस्टली एग्जाम में आपको आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो नाउ फर्स्ट है ये x equal to four y दिया हुआ है आपको, तो पहले आप ऐसे सामने बॉक्स भी बना सकते हो, राइट साइड में आपके पास y है तो y की वैल्यू फिल कर दो ज़ीरो वन टू थ्री, क्योंकि फोर सोल्यूशन हमने निकालने हैं तो फिल कर दो यहाँ पे, ठीक है। Y के प्लेस पे पहले ज़ीरो फिल किया तो x कितना आ गया ज़ीरो, वो वहाँ लिखी जाओ साथ साथ। नेक्स्ट वन जब फिल करोगे फोर वन ज़ा फोर तो x आ जाएगा फोर। नेक्स्ट टू फिल करोगे तो टू फोर ज़ा एट, यहाँ लिख दोगे एट। थ्री फिल करोगे तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो यहाँ आ जाएगा ट्वेल्व। क्लियर। कितना इजी है ना ये, सिंपल सा सम है, कोई मुश्किल नहीं है, ठीक है।
Now student next है find the remainder when this polynomial is divided by x minus a. Now remainder हमने फाइंड आउट करना है तो ये जो है, ठीक है, यहाँ पे हम ज़ीरो के इक्वल करके इसको x की वैल्यू निकाल लेंगे। A आ गई, a को हम यहाँ पे x के प्लेस पे फिल कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे फिल कर दिया, फिल करके a की पावर थ्री के साथ a की पावर थ्री कट गई, सिक्स ए में से वन ए माइनस किया तो फाइव ए आ गया आंसर। क्लियर? ये भी। नाउ नेक्स्ट है फाइंड प्रोडक्ट। तो यहाँ पे a x plus a x plus b का फॉर्मूला लग रहा है, x square plus x into a plus b plus a b. X के प्लेस पे एक्स ही है, ए के प्लेस पे फोर और बी के प्लेस पे टेन फिल कर दोगे यहाँ पे, ten plus four fourteen x, ten और फोर फोर्टी, तो ये आ गया आंसर। तो ये था स्टूडेंट हमारा फ़र्स्ट टर्म का एग्ज़ाम पेपर, ठीक है। तो अब इन सम्स को भी आप अच्छे से रिवाइज़ करना, क्योंकि आपके पास फुल सिलेबस आपको आएगा एग्ज़ाम में, फाइनल में भी, तो ये इसमें से भी सम जो हैं वो आ सकते हैं आपको। स्टूडेंट ये था फ़र्स्ट टर्म का, ठीक है, क्वेश्चन पेपर जो हमने अभी सोल्यूशन देखा इसका। तो इन सभी सम्स को आप अच्छे से रिवाइज़ करो, ठीक है, क्योंकि मोस्टली आपको फाइनल में फुल सिलेबस आता है, ठीक है, तो कुछ सम आपको इसमें से भी आ सकते हैं, ठीक है। मोस्टली कई बार सम जो हैं वो रिपीट हो जाते हैं, ठीक है, तो आपने उनको अच्छे से करना है। Now student ये nd term का जो क्वेश्चन पेपर है उसका सोल्यूशन है, तो ये भी आप अच्छे से देखो इसे, ठीक है। जो सम्स हैं वीडियो को पॉज करो और ये वाले सम जो हैं, जैसे ये वाला रॉन्ग है इसका क्या इसमें है, देखो यहाँ पे a प्लस बी, ठीक है, a square minus a b plus b square, ये वाला फॉर्मूला था, ठीक है। अगर यहाँ पे माइनस होता तो यहाँ माइनस आ जाना था, ये सारा प्लस का, ठीक है। इन सम को अच्छे से देखो और प्रैक्टिस करो। देखो आप देखोगे कि nd term में भी बहुत से सम हैं जो सेम आए हुए हैं, लेकिन ये वाला सम जो है स्टूडेंट वहाँ पे माइनस की पावर थी, ठीक है, यहाँ पॉजिटिव पावर है तो फाइव ही आंसर आएगा। ये याद रखना है, ऐसे दो सम है, एक माइनस वाला एक प्लस वाला, ठीक है। तो जो पॉजिटिव पावर है उसमें फाइव आंसर आएगा, जिसमें नेगेटिव पावर है उसमें one by five. Next quadrant वाला सम है, ठीक है, यहाँ पे ये वाला सम जो है, यहाँ बच्चे ये मिस्टेक करते हैं, ये हंड्रेड को टेन नहीं लिखते और ऐसे ही सम कर जाते हैं, इस तरह से आपने सम करना है ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट फिफ्थ ठीक है, ट्रायंगल बाय हीरोन्स फार्मूला, ठीक है, कोई भी आपको साइड्स दे सकता है वो, और आपने एस लगा के एस फाइंड आउट करके देन एरिया ऑफ ट्रायंगल जो है वो इस तरह से फाइंड आउट करना है। Clear. Next write in decimal वाला देखो, अगेन सम डिफरेंट है बट सेम आया हुआ है। नेक्स्ट सिंप्लीफाई वाला, ए प्लस बी का होल स्क्वायर फार्मूला लगेगा यहाँ पे, ठीक है। क्लियर, कितने अच्छे से किया हुआ है इसने सम्स, ठीक है। ये 102 जो है इसको हम तोड़ सकते हैं 100 प्लस टू लिख के, ठीक है, ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला लगाओगे, देन उसको सभी को बाद में ऐड करना है ज़रूर, ठीक है। अगर ए वेरिएबल हो A B C X Y then यहीं पे आंसर छोड़ देते हैं, ठीक है, लेकिन इसमें ऐड ज़रूर करना है, अगर ऐड वाला है तो ऐड, सब्ट्रैक्ट हो तो सब्ट्रैक्ट। ये देखो ये वाला सम दोबारा से आया हुआ है ना, ये किया ना हमने फ़र्स्ट टर्म में। नेक्स्ट ये वाला सम भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट बी में ये प्रोबेबिलिटी वाला सम इम्पोर्टेंट है, लाइक डिसलाइक वाला, ठीक है, 15.1 एक्सरसाइज का। नेक्स्ट सम, ठीक है, ये ये जो सम है स्टूडेंट क्वेश्चन जो है वो ध्यान से पढ़ा करो। यहाँ पे सिंपल मोड फाइंड आउट करना है हमने, तो सिंपल सा सम है, क्या करना था, जो सब ज़्यादा बार आई हुई है टर्म वही आंसर होना था, ठीक है, सिंपल सा सम। कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि पता नहीं ये बड़ा ही होगा सम, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा करो। यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड, ठीक है, L into B into H का फॉर्मूला लगेगा, सॉल्व करके देन लीटर में आपने उसको कन्वर्ट करना है। क्लियर। नेक्स्ट है यहाँ पे हीरोन्स फार्मूला वाला सम है 12.1 एक्सरसाइज का, ठीक है, पेरीमीटर गिवन है ए बी सी, सी जो है वो हमने फाइंड आउट करनी है, क्योंकि बोला है ना आइसोसेलेस ट्रायंगल बोला है, तो आइसोसेलेस ट्रायंगल मीन्स दो इक्वल साइड जो है वो 12 12, ठीक है। ये नहीं ढूँढने लग पड़ना कि एक साइड दी हुई है दूसरी तो दी नहीं, अब क्या करें, तो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है आपने, ठीक है। इस तरह से एस निकाल लोगे देन एरिया, क्लियर। उसके बाद राइट फोर सोल्यूशन, तो यहाँ पे स्टूडेंट ये जो क्वेश्चन है वो चेंज हो सकता है, ठीक है, आपने ध्यान रखना है। यहाँ पे x की वैल्यू जैसे वन टू फोर कुछ भी फोर सोल्यूशन फाइंड आउट करने हैं, zero one two three four भी फिल कर सकते हो। इस तरह से ये आ जाएँगे सोल्यूशंस। रैशनलाइज आ गया ना, फ़र्स्ट टर्म में भी था, ठीक है, तो इसको अच्छे से करना आपने।
नेक्स्ट है फैक्टराइज, ये अगेन वही सम है, है ना। नेक्स्ट ये 99 को आप 90 प्लस वन भी लिख सकते हो और 100 माइनस वन भी, ठीक है। फॉर्मूला यहाँ पे अगर माइनस का लिया तो माइनस वाला आएगा, ठीक है। Now next जो है 12.2 एक्सरसाइज का है, एरिया क्वाड्रिलेटरल का फाइंड आउट करना। तो यहाँ पे ये एक ट्रायंगल है, यहाँ पे एक का ट्रायंगल का एरिया निकाल लोगे पहले, फिर ये दूसरी वाली का, पहले ए बी सी ये हो गए, then A B C ये, दोनों का एरिया निकाल के हीरोन्स फार्मूला से दोनों को ऐड कर दोगे, वो आ जाएगा एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल इस तरह से, ठीक है। ये हो गया फर्स्ट का एरिया। नेक्स्ट सेकंड का, ठीक है, then दोनों को ऐड कर दोगे। क्लियर। ये कॉमन भी निकाल सकते थे यहाँ पे, यहीं छोड़ दोगे तब भी ठीक है। नेक्स्ट कर्व्ड सरफेस एरिया आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने डायामीटर फाइंड आउट करना है। तो स्टूडेंट डायामीटर के लिए सबसे पहले आप रेडियस जो है वो फाइंड आउट करोगे यहाँ पे, ठीक है। इक्वल करके फार्मूले को 88 दिया हुआ था आपके पास एरिया, ठीक है। तो यहाँ पे आर निकल आएगा, आर आ गया तो डायमीटर जो है टू are होता है, मीन्स टू से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो आ जाएगा डायमीटर। क्लियर। Now ये फ़र्स्ट टर्म में भी ऐसा सम था मीन मीडियन मोड का, वहाँ पे दूसरे नंबर्स थे, यहाँ पे जो हैं, ठीक है, फिफ्टीन स्टूडेंट्स के दिए हुए हैं मैथमेटिक्स के टेस्ट के नंबर, ठीक है, मार्क्स। तो आपने उसका mean median mode find out करना है। तो मीन का formula sum of numbers, number of numbers, ठीक है, या sum of data number of data, तो ये ऐड करके फिफ्टीन से डिवाइड कर दोगे। नेक्स्ट मोड, मोड जो सबसे ज़्यादा बार आया हुआ है नंबर वो आ जाएगा। मीडियन पहले असेंडिंग ऑर्डर लिखोगे, यहाँ असेंडिंग ऑर्डर में स्टूडेंट कॉमे डालने हैं, ना कि ये प्लस के साइन, ठीक है। असेंडिंग ऑर्डर करके then वही जो है जैसे मैंने सिखाया है, फर्स्ट से एक नंबर लास्ट के साथ, लास्ट सेकंड, सेकंड लास्ट, ठीक है, इस तरह से करते हुए बीच में आपके पास 52 जो बच जाएगा वही होगा मीडियन। क्लियर। नेक्स्ट है एक्सपेंड वाला A plus B plus C का होल स्क्वायर, तो ये फॉर्मूला लगाओगे then fill कर दोगे यहाँ पे ए के प्लेस पे एक्स, बी के प्लेस पे टू वाई और सी के प्लेस पे फोर जेड। क्लियर, सॉल्व करके आंसर। क्लियर स्टूडेंट। Now ये था स्टूडेंट आपका nd term का एग्ज़ाम। तो ये वाले सम्स भी आपने देखा ft term में से भी रिपीट हुए थे, तो फाइनल में तो पूरा सिलेबस आना है, तो ये भी अच्छे से करना। स्टूडेंट हमारे पास लास्ट टर्म का, लास्ट ईयर का Final term का एग्ज़ाम पेपर है, तो देखें ज़रा ये कैसे करना है।
फर्स्ट रूट फाइव को रूट फाइव से मल्टीप्लाई, सेम रूट है तो रूट रूट कैंसिल होके फाइव आ जाएगा answer. Next root five two है यहाँ पे, रूट फाइव थ्री, तो ऐड हो रहे हैं तो थ्री और टू फाइव रूट फाइव, ये वाला आंसर आएगा। ठीक है, नेक्स्ट ए माइनस बी का होल स्क्वायर किसके इक्वल होता है, ये B option. Next A plus B A minus B, A option. Volume of sphere four over three pi R cube, B option. ठीक है, नेक्स्ट सिक्स, ये पॉइंट्स लाइन कौन से क्वाड्रेंट में है, ये माइनस पहले और प्लस बाद में है ना, तो ये कौन सा क्वाड्रेंट है, सेकंड। ठीक है, माइनस प्लस। नेक्स्ट जो है ज़ीरो, अब यहाँ पे स्टूडेंट ये आपने याद रखना है, अगर ज़ीरो आ जाए तो ये पहला पॉइंट हमेशा एक्स का होता है, दूसरा वाई का। अगर वाई ज़ीरो है तो पॉइंट जो है वो एक्स एक्सिस पे लाई करेगा। ठीक है, ये बी ऑप्शन आंसर। अगर पहला वाला ज़ीरो हो जाए यानी कि एक्स वाला ज़ीरो, तो वाई वाला नंबर गिवन हो तो वाई एक्सिस होगा, ये याद रखना है। ठीक है, now coordinate of origin जो है वो क्या होते हैं, zero zero, A option. A plus B का whole cube, A cube plus B cube plus three A square B three A B square, ये फर्स्ट वाला option. Two lines are parallel, their dash and dash are equal, corresponding भी इक्वल होते हैं और अल्टरनेट भी, तो बोथ आएगा, ये C option. Next B part जो है ट्रू फॉल्स है, तो यहाँ पे रूट फाइव जो है रैशनल है, नो ये तो इरेशनल है, तो ये क्या होगा, फॉल्स। नेक्स्ट ये जो है रैशनल नंबर है, तो यस, क्योंकि ये रूट रूट तो कैंसिल हो जाएगा, ट्रू। नेक्स्ट थ्री की पावर माइनस वन, तो इसका आंसर तो वन बाई थ्री होता है, लेकिन यहाँ माइनस थ्री कह रहा है, इसलिए ये क्या है, false. Next point lies on X axis, तो मैंने बोला ना अभी कि एक्स वाला पॉइंट दिया तो एक्स एक्सिस होगा, तो यस ये ट्रू है। नेक्स्ट कहता है if x equal to three then value of y is two, तो यस इसको सॉल्व इक्वेशन करोगे तो टू ही आएगा, वाई पुट कर दोगे अगर यहाँ थ्री तो फाइव में से थ्री माइनस किए टू, तो ट्रू है। Next if the diameter of circle is this then radius will be twenty, तो डायमीटर अगर दिया हो तो रेडियस के लिए टू से डिवाइड करते हैं, ना कि मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे डिवाइड करने से तो फाइव आना चाहिए आंसर, तो ये ट्वेंटी बोल रहा है, तो ये क्या है, false. Next probability of sure event is zero, वो कह रहा है ज़ीरो, लेकिन वो तो वन होती है श्योर की, तो ये क्या है, false. Next median of this is twenty three, तो यस बीच में ये देखो फर्स्ट टू नंबर, ये फर्स्ट टू के साथ, तो ये बीच में बच गया ना ट्वेंटी थ्री, तो yes true. Next ninety degree angle is also called right angle, तो यस ट्रू है, राइट एंगल ही बोलते हैं नाइन्टी को। The sum of all angle at a point three sixty, yes एक पॉइंट पे सभी एंगल्स का जोड़ जो है वो थ्री सिक्सटी होता है, तो यस ट्रू है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ अब फिलअप पे पार्ट सी में। तो नेक्स्ट है volume of cylinder pi r square h होता है, ठीक है। Vertical opposite angles are always equal to each other, ये याद रखना है, ठीक है। Next, if triangles are congruent then their corresponding sides and angles are equal. Clear. Next है volume of cone one over three pi r square h होता है, ठीक है। जो फॉर्मूले हैं स्टूडेंट थर्टीन चैप्टर और टू पॉइंट फाइव एक्सरसाइज में वो अच्छे से आपने करने हैं, वो आपको ज़रूर आएंगे, ठीक है, एग्जाम में। Now curve surface area of cone pi r l, now minus three की पावर टू यानी कि माइनस टू को थ्री टाइम मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, इस तरह से। तो कितना आ गया बताओ, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, ये माइनस के साथ माइनस कट गया और एक माइनस बच गया, माइनस एट आंसर आ जाएगा, ठीक है। Now minus thirteen और minus fifteen, minus minus plus, तो दोनों को ऐड करके बट साइन माइनस का ट्वेंटी एट आ गया आंसर माइनस का। नेक्स्ट माइनस फाइव और प्लस का फोर, प्लस माइनस माइनस तो माइनस वन आएगा। यहाँ ट्वेंटी फाइव की पावर वन बाय टू तो फाइव की पावर टू और बाहर one by two two cancel हो गए और यहाँ पे फाइव आ गया answer. Now volume of cube side multiply side multiply side, मतलब side cube. Clear. Now student इसी तरह से ये वाले सम जो हैं आपने अच्छे से तैयार करने हैं, ठीक है, रैशनलाइज डेसिमल वाले, तो ये सम जो हैं अच्छे से प्रिपेयर करो, ठीक है। video को पॉज करो स्टूडेंट्स और ये वाले सम में कॉपी पे नोट डाउन करो और then उनको सॉल्व करो, ठीक है। अच्छे से एग्ज़ाम के लिए तैयारी करना।
Now student अब जो मैं आपको सम कराने जा रही हूँ वो एग्ज़ाम में आते ही आते हैं, ठीक है, अच्छे से करना है इनको। ए प्लस बी का होल स्क्वायर है वो याद करना है, ए माइनस बी का whole cube, then root twenty five is a rational number, yes और नो, यस, ठीक है। Root five is a rational number, no, ये तो इरेशनल है, ठीक है। ए प्लस बी का होल क्यूब, पहले ए माइनस बी का था ना, A plus B plus C का होल स्क्वायर, ठीक है, ये सम भी आएगा इसके साथ। वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर जो है pi r square h, volume of cone one over three pi r square h. Now volume of sphere four by three pi r cube, volume is surface area, ठीक है, then कोन का surface area, surface area cylinder का, ठीक है, ये सभी याद करने हैं। Sum of angle of triangle one eighty, ठीक है, और क्वाड्रिलेटरल का 360, ये याद रखने हैं दोनों, ठीक है। If every parallelogram a rhombus, तो नहीं, नहीं हो सकता, no. Rhombus is a parallelogram, yes, every rhombus is a parallelogram. And angle in semi circle कितना होता है, 90, और सेम सेगमेंट के एंगल इक्वल, ठीक है। Is centre interior और एक्सटीरियर, सेंटर जो है वो अंदर होता है कि बाहर? यहाँ देखो ये सेंटर है तो इंटीरियर है ना अंदर, तो इंटीरियर आएगा आंसर, ठीक है। Diameter is the longest chord, ठीक है। नेम द रीज़न, तो रीज़न यहाँ पे देखो ये कौन सा फिल किया हुआ है, माइनर, ठीक है, ऊपर मेजर है और नीचे माइनर। नेक्स्ट शेड वाला पोर्शन आपने बताना है, ठीक है, माइनर सेगमेंट, ठीक है। Now figure में ए डी सी एंगल आपने फाइंड आउट करना है। तो स्टूडेंट यहाँ पे फिगर ध्यान से देखो ज़रा, ठीक है, 50 सेंटर में एंगल है, तो आप जानते हो कि जो ऊपर से, अ, ऊपर सेगमेंट में जो एंगल है वो कितना होता है सेंटर से हाफ, ठीक है। तो अगर 50 है तो ऊपर वाला एंगल जो है वो कितना आएगा, 25, ठीक है। 2 से डिवाइड कर, 2 से डिवाइड कर देंगे उसको, ठीक है। नेक्स्ट है ट्रेपीजियम की definition, quadrilateral right one pair of, ठीक है, whose one pair opposite side, और पैरेललोग्राम में बोथ पेयर, ठीक है, ईच एंगल इज 90 डिग्री, ये याद करनी है डेफिनेशन। नाउ स्टूडेंट कुछ और एमसीक्यू ब्लैंक्स और फॉल्स, ट्रू फॉल्स हैं, ये आपने इंपॉर्टेंट है करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पॉलिनोमियल ऑफ वन वेरिएबल, तो नो, ये क्या है, फॉल्स, क्योंकि यहाँ पे पावर माइनस की है, ठीक है। नाउ यहाँ पे नॉट पॉलिनोमियल वन वेरिएबल, तो ये तो वन में है, ये भी फॉल्स है, ठीक है। ये जो है पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल, तो नहीं, यहाँ तो एक्स वाई दोनों हैं, तो ये भी false. Coefficient of x square, तो एक्स स्क्वायर तो है ही नहीं इसमें पॉलिनोमियल में, ठीक है, तो ये ज़ीरो, ठीक है, एक्स स्क्वायर नहीं है ना उसमें। Degree of polynomial 3 power है, ठीक है, उसकी बड़ी जो है। Coefficient of x square, x square तो है ही नहीं, तो ज़ीरो आएगा। डिग्री ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कितना होता है, 2, ठीक है। Degree of polynomial which has degree 1, तो 1 है तो linear. Degree of polynomial cubic की 3, रूट फाइव क्या है, इरेशनल नंबर है, ये ब्लैंक्स फिल करनी है आपने जो ब्लैंक्स हैं, ठीक है। जीरोज़, जीरोज़ आपको पता है सॉल्व इक्वेशन करनी है और एक्स की वैल्यू 7। नाउ पॉलिनोमियल में यहाँ पे एक्स अगर फिल करो 0 तो 3 आएगा, ये फॉर्मूला आपको आता है, ठीक है। यहाँ भी डिग्री बतानी है तो सबसे बड़ी पावर 3।
Sum of angle of triangle 180 और क्वाड्रिलेटरल का 360। ठीक है, ये अगेन रिपीट है, इम्पोर्टेंट है ये फॉर्मूले कोन का। ठीक है, volume of cone, volume of sphere. Longest chord कौन सी होती है student? Diameter. Probability of sure event, sure event की 1 और अगर इम्पॉसिबल आए तो इम्पॉसिबल की 0 आ गई। ठीक है, माइनस थ्री और फोर लाइज बिटवीन कौन सा क्वाड्रेंट में लाई करता है ये? फर्स्ट माइनस और प्लस सेकंड क्वाड्रेंट में। ठीक है, क्लियर। ये सभी जो हैं इनको अच्छे से प्रिपेयर करना। नेक्स्ट और देखो जरा, root five is a irrational, yes true है, तो ये रैशनल है, यस ये भी ट्रू है क्योंकि रूट फाइव रूट फाइव क्या है, कैंसिल हो जाएंगे। Every natural number is a whole number, yes true. तो नेक्स्ट जो हैं वो सभी हमने अभी किए हुए हैं, वही हैं सभी। ठीक है, तो इनको अच्छे से रिपीट करना, रिवाइज करना। Now student एक और इम्पॉर्टेंट सम है जो मोस्टली आपको एग्जाम में आता है। ठीक है, तो यहाँ पे if x plus y equal to w plus z, तो हमने प्रूव करना है कि A O B is a line. Student एक पॉइंट पे जो एंगल होते हैं उनको जोड़ कितना होता है, 360। ठीक है, angle on a point. Now पहले गिवन लिख लोगे, then चारों को ऐड करके 360 के इक्वल, तो ये तो इक्वल थे दोनों, तो W और Z के प्लेस पे x plus y from given लिख दो सामने। ठीक है, now x भी दो हो गए, y भी दो, तो टू एक्स वाई हो गए, टू उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, डिवाइड होके कटिंग करके 180। ठीक है, तो यही तो हमने प्रूव करना था, A O B is a line. ठीक है, clear।
Best of luck for exam.